Hello everyone, welcome to GDC eTutor. आज के इस वीडियो में हम एस्ट्रिंजेंट के अंडर ब्लैक कटेचू को डिस्कस करेंगे। ब्लैक कटेचू को और कौन से नाम से जाना जाता है, उसका कौन सा पार्ट मेडिसिनली यूज़ किया जाता है, उसका बॉटनिकल नेम क्या है और वो कौन से प्लेस में मेनली पाया जाता है, उसका प्रिपरेशन कैसे किया जाता है और उसमें कौन से ऐसे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं जो हमें मेडिसिनली और कॉमर्शियली बेसिस पे यूज़ होगा और उसका कौन सा ऐसा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो कि उसके एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। सो, इन सब बातों का डिटेल से स्टडी करेंगे इस वीडियो में। सो स्टार्ट करते हैं ब्लैक कटेचू, जो कि एक टैनिन कंटेनिंग ड्रग है। इसके सिनोनिम पे सबसे पहले आएंगे तो इसको हम कत्था कहते हैं। कत्था को आपने अपने डेली रूटीन में देखा ही होगा, कभी कभार पान मसाले और जो पान बनाते हैं उसमें कत्था का यूज़ किया जाता है फॉर कूलिंग सेंसेशन और डाइजेस्टिव पर्पस, ठीक है। और कहीं कहीं पे इसको हम कच्छ कहते हैं, खादिर कटेचू और इसको कटेचू भी कहते हैं और इसको इंडिया में खैर भी कहा जाता है। अब इसके सिनोनिम के बाद देखते हैं कि ब्लैक कटेचू का सोर्स क्या है, उसको कौन से प्लांट से ऑब्टेन करते हैं। तो black catechu is a dried aqueous extract prepared from heart wood of Acacia catechu and Acacia chundara. So जो अकेसिया कटेचू प्लांट है उसका हार्ट वुड, हार्ट वुड का मतलब होता है जो वुड है, ये लकड़ी है, उसका इंटरनल पार्ट, जो सेंट्रल पार्ट रहेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वुड का जो इंटरनल और सेंट्रल पार्ट है उसको हम हार्ट वुड कहेंगे। सो, इसको हम क्या करेंगे, इसको कट करेंगे और वाटर के साथ बॉईल करेंगे, इसका डिकॉक्शन बनाएंगे, फिर जो एक्सट्रैक्ट होगा उसको ड्राई करेंगे। सो ये क्या हो गया, dried aqueous extract of hard wood of Acacia catechu और अकेसिया चुंद्रा। सो इसका हम मेडिसिनली फिर यूज करेंगे और इसकी फैमिली क्या है, Leguminosae. So black catechu Leguminosae family से बिलोंग करता है और इसका जो बॉटेनिकल नेम है वो है अकेसिया कटेचू या अकेसिया चुंद्रा। अब इसके जियोग्राफिकल सोर्स पर आते हैं तो जो ब्लैक कटेचू है उसका प्रिपरेशन मेनली इंडिया में किया जाता है और it is indigenous to India, means सबसे पहले ये इंडिया में पाया गया और इसका प्रिपरेशन म्यांमार में भी किया जाता है। सो, इसके बायोलॉजिकल सोर्स और जियोग्राफिकल सोर्स के बाद इसके प्रिपरेशन मेथड में आते हैं। ब्लैक कटेचू के प्रिपरेशन में आएंगे तो इसको हम टू टाइप से प्रिपेयर कर सकते हैं, एक है ट्रेडिशनल मेथड एंड दूसरा है इसका मॉडर्न मेथड। तो सबसे पहले हम ट्रेडिशनल मेथड के बारे में डिस्कस करते हैं।
सबसे पहले क्या करेंगे, हम जो उसका वुड रहेगा, मीन्स जो अकेसिया कटेचू का लकड़ी रहेगा, उसका हार्ट वुड यूज़ करेंगे। हार्ट वुड यूज़ करेंगे मीन्स क्या करते हैं, इसका वुड का जो इंटरनल और सेंट्रल पार्ट रहेगा उसको हम कट करके निकाल लेंगे और इस प्रकार से अर्थन वेसल में क्या करते हैं, ऐसे लग, जो मिट्टी के घड़े रहते हैं उसमें क्या करेंगे, इसको डाल देंगे और इसका बॉईल करेंगे, इसका डिकॉक्शन रेडी करेंगे। फिर ये क्या होता है, इसको बॉईल करने से ये सेमी सॉलिड मासेस में कन्वर्ट हो जाता है। ये इस प्रकार से सेमी सॉलिड मासेस में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, हम इस सेमी सॉलिड मासेस को क्या कहेंगे, कच्छ कहेंगे और इसका जो, इसको क्या करेंगे, फिर रेक्टेंगुलर पिट्स में इसका ट्रांसफर कर लेंगे। रेक्टेंगुलर पिट्स मीन्स क्या होता है, ये इस प्रकार से इसमें गड्ढे बना के उसको हम डाल देंगे और इसका जो बॉटम है इसके नीचे में हम क्या करेंगे, सैंड और क्ले डालेंगे। सैंड और क्ले इसीलिए डालेंगे क्योंकि इसका जो सेमी सॉलिड मास है, जो कच्च पार्ट है, वो क्या हो, इसमें एब्जॉर्ब हो जाए। ये कुछ दिन बाद क्या होता है, सैंड और क्ले में एब्जॉर्ब हो जाता है इसका सेमी सॉलिड पार्ट। उसके बाद जो सॉलिड मासेस बचेगा, जो सॉलिड मासेस बच गया उसको हम इसको कत्था कहेंगे। और इस कत्थे को क्या करते हैं, हम जो इस प्रकार से मॉल्डेड बना लेंगे, इसका जो सांचा है उसमें इसको कन्वर्ट कर लेंगे, इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे सांचे में और इस प्रकार से हमें ब्लॉक्स रेडी होके मिलता है। एक अच्छे से रेक्टेंगुलर शेप का हमें कत्था ऑब्टेन होता है। सो ये बात हो गई ट्रेडिशनल मेथड की। अब आते हैं इसके मॉडर्न मेथड की ओर। सो आते हैं Black Catechu के मॉडर्न मेथड में। मॉडर्न मेथड में क्या होता है, कुछ जनरली चेंज नहीं होता है, जैसा प्रोसेस था ट्रेडिशनल मेथड में वैसा ही मॉडर्न मेथड में भी होता है। बस इसमें हम मशीन्स का अप्लाई करते हैं ताकि जो मेथड है वो इजी हो जाए और ज़्यादा टाइम भी ना लगे और हमें गुड क्वालिटी का जो कत्था है वो ऑब्टेन हो, इसीलिए हम इसमें मेनली मशीन्स का यूज़ करते हैं। सो, सबसे पहले क्या करेंगे, जो हार्ड वुड रहेगा उस टाइम ही जो ट्रेडिशनल मेथड में हमने हार्ड वुड का यूज़ किया था, जो प्लांट रहेगा उसका जो वुड है, उसका जो लकड़ी है उसमें जो आ, उसका इंटरनल और सेंट्रल पार्ट है उसका हम यूज़ करेंगे। साथ ही साथ इसमें हम इसका बार्क है उसको भी सेपरेट कर लेंगे और मशीन के यूज़ से हम क्या करेंगे, इस प्रकार से चिप्स बना लेंगे। चिप्स का मतलब है छोटे छोटे साइज में इसको हम कट कर लेंगे। फिर इसमें भी ऐसी करेंगे, इसको वाटर के साथ बॉईल करेंगे, इसका एक्सट्रैक्ट तैयार करेंगे, इसका डिकॉक्शन है वो रेडी करेंगे। फिर इस प्रकार से इसके मशीन के हेल्प में, हेल्प से इसको हम एक्सट्रैक्ट आउट कर लेंगे। फिर इसमें क्या करेंगे, स्टीम अप्लाई करेंगे। स्टीम अप्लाई करने से क्या होगा, जो हमें एक्सट्रैक्शन है वो मैक्सिमम हमें ऑब्टेन होगा। उसके बाद जब हम इसमें स्टीम अप्लाई करेंगे उसके बाद इसको और ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करने के लिए इस, इसमें हम क्या करेंगे, वैक्यूम करेंगे। Then उसके बाद इसको कूल करने के लिए हम क्या करेंगे, रेफ्रिजरेटर का यूज़ करेंगे।
उसके बाद जब ये कूल हो जाएगा तब इसको हम सेंट्रीफ्यूग करेंगे। सेंट्रीफ्यूगेशन करने करेंगे। उसके बाद जब हम सेंट्रीफ्यूग करेंगे तो जो सॉलिड पार्ट रहेगा वो क्या होगा, नीचे आ जाएगा। सेंट्रीफ्यूग करने से सॉलिड पार्ट नीचे आएगा और वो केक बना लेगा। जो ये सॉलिड पार्ट ऑब्टेन होता है, ये केक बनाएगा, उसको हम क्या कहेंगे, कत्था कहेंगे। और ये कत्था है उसको हम बाहर निकाल लेंगे और डिजायर्ड जो साइज रहेगा और जो सांचा रहेगा उसमें हम डाल के इसको अच्छे से इसको एक साइज दे देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसको हम ड्राई करेंगे। प्रॉपर कंडीशन में इसको ड्राई करेंगे, जिससे कि हमें क्या होता है, एक गुड क्वालिटी का कत्था है वो हमें ऑब्टेन होता है। और इसको अच्छे से साइज में इसको हम कट कर लेंगे, जो जैसे कि रेक्टेंगुलर साइज में मेनली हम इसको कट करते हैं। उसके बाद ये जो हमें कत्था ऑब्टेन हो गया। उसके बाद जब हम यहाँ पे सेंट्रीफ्यूग किए रहेंगे तो जो सुपरनेटेंट जो लिक्विड रहेगा, कॉन्सेंट्रेटेड लिक्विड रहेगा, उसको भी हम बाहर निकालेंगे, जिसको हम कच्छ कहेंगे। इसका भी यूज़ हम बाद में कर लेंगे। सो, यहाँ पे हमने देखा मॉडर्न मेथड ऑफ कत्था प्रिपरेशन। इसके बाद इसके डिस्क्रिप्शन में आते हैं। आते हैं Black Catechu के मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर में, जिसको ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टर भी कहते हैं। सबसे पहले कलर को देखते हैं तो इसका जो कलर होता है वो light brown to black colour का होता है। यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं, ये जो Black Catechu है वो है ब्राउन कलर का और ये ब्लैक कलर का भी होता है। कलर के बाद इसके टेस्ट में आते हैं तो इसका टेस्ट होता है हाईली एस्ट्रिंजेंट। एस्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ये थोड़ा कस्सा सा और थोड़ा कड़वा सा, कस्सा कस्सा सा ये लगता है। तो एस्ट्रिंजेंट का मतलब होता है ये क्या करेगा, जब इसको हम टेस्ट करेंगे तो ये म्यूकस को क्या करता है, ड्राई कर देता है, जिससे कि एस्ट्रिंजेंट मीन्स कस्सा कस्सा सा टेस्ट आता है। अब इसके ऑर्डर में आते हैं तो इसका ऑर्डर होता है ऑर्डरलेस, ये इसमें कोई ऑर्डर नहीं होता। शेप में आएंगे तो इसका शेप होगा क्यूबिक। जब इसको हम प्रिपरेशन करते हैं तो इसको क्यूब फॉर्म में हम कन्वर्ट कर लेते हैं। और ये इरेगुलर फ्रेगमेंट्स भी होते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इरेगुलर फ्रेगमेंट्स है रेक्टेंगुलर शेप का और क्यूब फॉर्म में भी ये होता है। अब इसके मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर के बाद इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की ओर आते हैं। आते हैं Black Catechu के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में। देखते हैं इसमें कौन से ऐसे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं जो हमें मेडिसिनली, कॉमर्शियली और इसके एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सो, जो Black Catechu है ये एक टेनिन कंटेनिंग ड्रग होता है और इसका जो मेन टेनिन है वो है अक्का कैटेचिन, जिसको हम क्या कहते हैं, केसिया कैटेचिन के नाम से भी जानते हैं। और जो ये अक्का कैटेचिन है उसका जब ऑक्सीडेशन होता है वाटर के प्रेजेंस में, तब ये क्या बना लेता है, ये बना लेता है कटेचुटेनिक एसिड। कटेचुटेनिक एसिड में ये कन्वर्ट हो जाएगा जब इसका ऑक्सीडेशन करेंगे वाटर के प्रेजेंस में। और देखते हैं इसमें कौन कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो जो Black Catechu है इसमें होता है catechu red, quercetin, gum and quercitrin भी इसमें प्रेजेंट होता है।
बट जो Black Catechu है उसमें ये बात ध्यान रखना है कि इसमें क्लोरोफिल है वो प्रेजेंट नहीं होता। पर जो कटेचू है उसमें फ्लोरोसेंट सबस्टेंस और ब्लैक ये जो क्लोरोफिल था वो प्रेजेंट था। ऑब्वियस सी बात है कि इसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा ही नहीं, क्योंकि हमने Black Catechu का जब प्रिपेयर किया तब हमने हार्ट वुड लिया था, जो क्या था, लकड़ी था। Black Catechu का जो वुड है, जो बार्क है, वो यूज़ किया था हमने इसका डिकॉक्शन तैयार करने के लिए। और जब हमने पेल कटेचू के बारे में पढ़ा था, तब जब हमने पेल कटेचू का जो डिकॉक्शन रेडी किया था तब इसका हमने लीफ पार्ट यूज़ किया था। सो लीफ में होता है क्लोरोफिल, बट जो वुड होता है उसमें क्लोरोफिल नहीं होता, इसीलिए Black Catechu में क्या है, क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होगा। सो, इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के बाद इसके यूजेस में आते हैं। तो जो Black Catechu है इसको एज अ एस्ट्रिंजेंट यूज करते हैं। एस्ट्रिंजेंट की क्या प्रॉपर्टी होती है, जो ये सरफेस प्रोटीन है उसको प्रेसिपिटेट करेगा, जो स्किन है उसको ड्राई बना देगा और यहाँ पे कॉम्प्लेक्स फॉर्म करेगा, सेल परमिबिलिटी को क्या करता है, डिक्रीज करता है। सो, इसीलिए इसको हम स्किन इरप्शन के कंडीशन में यूज़ करते हैं। स्किन में जो कट हो गया है सो उसके बाद इससे जो लिक्विड जो बाहर निकल रहा है उसको रोकने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। साथ ही साथ अल्सर की कंडीशन में जो माउथ अल्सर हो जाता है, माउथ में और कुछ कुछ प्रॉब्लम होता है, ऐसे कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं क्योंकि ये म्यूकस सेक्रेशन को डिक्रीज करता है, ड्राई बना देता है और ये प्रोटीन को प्रेसिपिटेट करेगा, जिससे कि जो अल्सर है जल्दी से हील हो जाता है। साथ ही साथ इसको इंटरनली यूज करते हैं कफ और डायरिया के कंडीशन में। क्या करता है, ये म्यूकस सेक्रेशन को डिक्रीज करेगा, जिसके कारण हमें कफ और डायरिया में अच्छे से यूजफुल होता है ये Black Catechu. उसके और दूसरे यूजेस में आते हैं तो ये होता है कत्था जो होता है कूलिंग और डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी रखता है। आपने यूज़ किया ही होगा, जो पान है, पान मसाला है, उसमें कत्था का यूज़ किया जाता है। जब भी हम हैवी फूड ले लेते हैं फिर जो अच्छे से डाइजेशन होने के लिए पान का यूज़ करते हैं, तो पान में क्या होता है, जो कत्था होता है इसीलिए डाइजेस्टिव प्रॉपर्टी होता है उसका, और जो इनडाइजेशन की कंडीशन है उससे रिलीफ प्रोवाइड कराता है, कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड कराता है, इसीलिए हम इसका यूज़ करते हैं पान मसाला और पान में। और इसका जो दूसरा यूजेस है, ये मेडिसिनल यूज़ तो होता है बट कॉमर्शियली यूज़ जो है कत्था वो मेनली ज़्यादा होता है। जैसे कि डाइंग और कलरिंग इंडस्ट्री में इसका यूज़ करते हैं कलर करने के लिए, जो होता है वुड्स को कलर करता है, जो लकड़ी है उसको, और जो फर्नीचर्स कंपनी है उसमें मेनली यूज़ होता है कलरिंग के लिए। साथ ही साथ इसका जो यूज़ है वो वाटर सॉफ्टनिंग और जो क्या करता है फिशिंग नेट है उसका प्रोटेक्शन के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। एंड इसका यूज़ जो है वो आयरन एक्सचेंज रेजिन बनाने में भी इसका कहीं कहीं पे यूज़ होता है। So this is all about Black Catechu. Thank you.